पुरुष भी अपने बालों को अच्छे तरीके से लोगों के सामने फ्लॉंट कर सके और किसी भी बच्चे से कम उम्र के अंदर ही अंकल सुनने की आदर को बदल सके इसलिए आया जानते हैं कुछ ऐसे आसान से उपाई जो पुरुषों के गंजे पन को अच्छे तरीके से दूर कर सकते हैं और वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट के टिप नमबर बन यदि पुरुषों को गंजे पन की सिकायत है तो आप एक नुसका आजमा सकते हैं जिसके लिए आपको सरसो के तेल और हिना की पत्तियों का इस्तेमाद करना होगा एक कप सरसो के तेल के अंदर 4-5 चमच हिना की पत्तियों को डाली और इसे अच्छे तरीके से बॉयल कर लीजी ध्यान वहें कि आपका तेल जलना नहीं चाहिए इसे हलकी आंच पर बॉयल करिए इतना वायल करिए कि आपकी हिना की पत्यों का अर्क आपके सरसों के तेल के अंदर अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए इस तेल को अच्छी तरीके से चान लीजिए ठेंडा करी और उसके बार अपने सर पर अच्छे तरीके से 15-20 मिट के लिए मसाज करी जब आप मसाज कर लेंगे तो उसके बाद आप शैंपू से अपने सर को दो सकते हैं ऐसा करने से एकसेस और आपके सर से साफ हो जाएगा रोजाना या फिर एक दिन छोड़ कर इस प्रकेरिया को करने से आपको काफी फायदा मिलेगा और एक से डेड़ महीने के अंदर ही आपके गंजा बन दूर होने की समस्या ठीक होने लगेगी पुरुशा के अंदर गंजे बन को दूर करने के लिए आप मेथी का प्रयोग भी कर सकते हैं मेथी को एक टेबल स्पून या फिर एक से दो टेबल स्पून दानों को अच्छे तरीके से नारियल तेल के साथ पीस कर पेस्ट बना लीजे इस पेस्ट को हैर पैक की तरह अपने बालों में लगाई कुछ दिर तक छोड़िये और उसके बाद शांपू से वाश कर लीजे ये भी आपके गंजे बन को दूर करने के लिए काफी अच्छा उपाय है गंजे पन को दूर करने के लिए आप नारियल के दूद का प्रियोग भी कर सकते हैं 20 मिलिलीटर नारियल के दूद के अंदर 2 टीस्पून आवले का तेल और उसके साथ साथ 1 टीस्पून नीमू के रस को मिक्स कर लीजे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करके कॉटन जाने की रूई की सहायता से अपने सर पर डैप करिए हलका हलका कॉटन से लिगा कर अपने सर के उपर हलका हलका डैप करिए कुछ देर तक रहने दीजे और इसके बाल इसे शैंपू से वाश कर दीजे ऐसा करने से भी बालों की ग्रोथ अच्छी बनती है So friends, अगर आप भी गंजेपन से परिशान है तो ये वीडियो आपके लिए है इसे ज़रूर ट्राइ कीजिए और अपने व्यूस को हमार साथ शेर करिए मेरी ब्यूटी और हैल्स से रिलेटिट वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए